नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनधारियों के लिए बहुत बड़ी और बहुत अच्छी खुशखबरी है। दोस्तों, आठवें वेतन मांग और ओपीएस को लेकर एआईआरएफ महासचिव ने बहुत अच्छी गुड न्यूज़ जो है बताया है इंटरव्यू में। आइए देख लेते हैं कि क्या-क्या मांग की जो है उसने गुड न्यूज़ बताया है।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 23 जुलाई को बजट पेश करेंगी और इससे पहले आठवें वेतन आयोग के गठन की मांग तेज हो रही है। मेरे साथ शिव गोपाल मिश्रा हैं, जो जनरल सेक्रेटरी हैं All India Railway Men's Federation के, जो सबसे बड़ी संस्था है रेलवे कर्मचारियों की, और इन्होंने इस बारे में कैबिनेट सचिव के साथ एक महत्वपूर्ण बैठक भी की है। आप मिले हैं कैबिनेट सचिव से, क्या मांग आपने रखी उनके सामने?
हमने उनसे कहा है कि अब आठ साल से ज़्यादा हो गए हैं और जो भी पे कमीशन आता है वो एक दो साल घूमने फिरने में, अध्ययन करने में, मेमोरेंडम लेने में, चीज़ों को समझने में लगाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये हाई टाइम है कि अब आठवें वेतन आयोग की घोषणा हो जानी चाहिए।
हम्म।
हालाँकि हमारे जो दूसरे साथी हैं या कई जगह पर और जो अधिकारी लोग भी हैं, उनका वेतन आयोगों के बारे में कुछ बहुत अच्छा तजुर्बा नहीं है।
हम्म।
हमारा भी कई हद तक तजुर्बा ऐसा ही है। जैसे पहले वेतन आयोग का जो आया वो काफ़ी कर्मचारियों में उसकी सराहना हुई, लेकिन दूसरा वेतन आयोग आया तो उसने जो है वो जो पहले वेतन आयोग में मिला था उसको भी छीनने का काम किया।
हम्म। हम्म।
इसी तरीके से पाँचवें वेतन आयोग बहुत अच्छा आया, छठा वेतन आयोग जो है उससे कम आया, लेकिन सातवें वेतन आयोग ने जो हमारी अपेक्षा थी उसके खिलाफ जाके काम करने का काम किया और हमने हड़ताल की नोटिस तक देने का काम किया उस समय।
तो इसमें कैबिनेट सचिव ने क्या कहा जब आपने ये मांग रखी उनके सामने?
कैप्टन ने कहा है कि बात सही है आपकी, लेकिन हम समय आने पर निश्चित तौर पर इस पर विचार करेंगे। लेकिन ये भी सोचना चाहिए कि हम इसके अलावा भी कोई तरीका हो सकता है। हमने कहा बहुत अच्छा तरीका हो सकता है, क्योंकि सातवें वेतन आयोग ने कहा था कि जब पचास परसेंट ये बढ़ जाए तो मैट्रिक्स को बदल दो, मल्टीप्लाइंग फैक्टर चेंज कर दो।
हम्म। हम्म।
तो ये जो तमाम चीज़ें हैं उनको अगर आप उसी के आधार पर आगे ले जाना चाहते हैं तो आप कोई कमेटी बनाइए और उस पर मैं अपने साथियों से बातचीत करूंगा, जो जेसीएम में हमारे साथी हैं, दूसरे रेलवे के साथी हैं या डिफेंस के साथी हैं, कन्फेडरेशन के साथी हैं, तो उन सबसे बात करके और हम उस मशीनरी से बात कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने एक बार ये बात भी की थी कि वेज रिव्यू कमेटी बनाइए आप, ताकि छः महीने में रिपोर्ट आए और लागू हो जाए।
हम्म। हम्म। पिछला जो सातवां वेतन आयोग था वो 2014 में ही गठित किया गया था और आप सबको पता है उस दौरान उसकी काफ़ी चर्चा भी हुई थी, लेकिन सिफारिशें लागू होने में वक्त भी लगता है उसमें। तो आपको लगता है कि इस बजट सेशन के दौरान सरकार को ऐलान करना चाहिए इसका?
निश्चित।
करनी चाहिए कर्मचारी हित में और देश हित में।
देश हित में। कई दूसरे संगठनों ने भी, कर्मचारी संगठनों ने भी इसका, इसकी मांग की है।
बिल्कुल करनी है सबकी और जो हमारे महामंत्री साहब हैं ये मेन हमारा पूरा पूरा इंडिया का ध्यान रख रहे हैं सब चीज़ों का लिए और हम जो भी महामंत्री साहब कहेंगे उसी के अनुसार हम आगे चलेंगे।
हम्म। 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 उसी के अनुसार आगे चलेंगे।
बिल्कुल।
एक और मांग भी है आपकी कि जो पुरानी पेंशन व्यवस्था है उसे बहाल की जाए। एक कमेटी, एक हाई लेवल कमेटी का ऐलान भी वित्त मंत्री ने किया था, वो कमेटी एग्जामिन कर रही है इस इशू को। क्या इस पर भी कोई प्रोग्रेस है? क्या हम मान सकते हैं कि बजट में भी इसको लेकर कोई ऐलान हो सकता है?
ये सही है कि जो कमेटी है उसने अपने जो उनका कार्यकाल था उसके दौरान हम लोगों से दो मीटिंगें पहले भी की थी।
हम्म।
हमने उनको लिख करके भी अपना मांग पत्र दिया था और अभी भी उन्होंने पंद्रह जन, पंद्रह तारीख को इसी महीने में मीटिंग की थी।
हम्म। हम्म।
तो हमारे लोगों की एक ही मांग है कि जो तनख्वाह है उसका पचास परसेंट जो है वो हमको पेंशन दी जाए और उसके ऊपर हमको डियरनेस रिलीफ मिले।
जी।
मुझे आशा है कि <clears throat> कमेटी जो है वो इस बात को सरकार तक पहुंचाएगी और मुझे लगता है कि सरकार भी इस बारे में कुछ सहिष्णु जरूर होगी और इस बजट में उसका ऐलान करने का काम करेगी।
हम्म। हम्म। बजट में उम्मीद है कि इसका भी
उम्मीद तो है कि बजट में उसका ऐलान होना चाहिए।
होना चाहिए। और जो कर्मचारी हैं उनकी क्या एक्सपेक्टेशन है बजट को लेके? जो आमतौर पर जो रेलवे के कर्मचारी हैं उनको किस तरह के बजट की उम्मीद है आपको?
मेन तो हम लोगों का जो उम्मीद है, जो बीइंग ए रेलवे कर्मचारी, जो हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारा जो रेलवे एम्प्लॉ जो एम्प्लॉय है, उनका और सुविधा और उनका सेफ्टी कैसे बढ़ाया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
कस्ट जो जो हमारा पैसेंजर चल रहा है, जो महामंत्री जी ने बार बार बोलते हैं जो हमारा रेलवे का जो कर्मचारी है वो देश का सुरक्षा का काम करते हैं, इतना लोगों को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो महामंत्री जी का कहना यही है कि हमारा जब तक हमारा कर्मचारी जो है वो घटाते जाएँगे अगर रेलवे, तो हम कैसे सुरक्षा दे पाएँगे।
हम्म। तो रेलवे सेफ्टी पे भी विशेष ध्यान देना होगा।
या डेफिनेटली और सेफ्टी के ऊपर हम लोग बहुत ध्यान दे रहे हैं, सब लोग कर्मचारियों को भी ध्यान दे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हाँ, <clears throat> ऐसे स्टिल इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, वो सब लोग करेंगे करके हम लोग कोशिश कर रहे हैं सब।
हम्म। हम्म। जी, आप सबने हमसे बात की, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
या।
दिल्ली से अशोक महाले के साथ हिमांशु शेखर, एनडीटीवी इंडिया।